अभी के समय में हड्डियों में दर्द केल्शियम की कमी के कारण हो सकता है लेकिन लोग बिना डॉक्टर के सला के ही खुदी डॉक्टर बन कर ये गोली लेने लगते हैं लेकिन इसका उल्टा असर भी हो सकता है केल्सियम की गोली की वज़ो से मेमोरी लोज, मांश पेशियों में एठट, हड्डियों और नाखुनों का कमजोर होनी की समस्या हो सकती है लेकिन केल्सियम की गोली लेना खतरनाक है खास कर तब और ज्यादा जब आप इसे शरीर में अब्सॉर्ब करने के लिए ज़रूरी व बैश्कों में हार्ट अटैक से मौत का खत्रा सामाने लोगों की तुल्ना में करिब एक तिहाई जयाता है रिसर्च में बताया गया है कि अलग से लिया गया कैल्सियम शरीर में अब्सॉर्ब नहीं होता है तो दिल के अंदर महा धमी वार्व का खुलना पूरी तरह से कम होता है अमेरिका के ओहायो में क्लीव लैंड क्लीनिक फांडेशन के सूध करताओं ने पांच सार तक अध्यनमिय पाया कि इसके साथ विटामिन दी नहीं लेने पर दिल की समस्या से मरने का जोखिम दो गुना होता है इससे पहले 2010 में ब्रिटिश मेडिकल जर्नल की एक में बताया गया था कि कैल्सियम लेने वालों में दिल के दौरी की दर काफी अधिक है फिर 2019 में टॉक्स यूनिवर्सिटी के विग्यानिकों ने 27,000 अमेरिकी वयस्कों के रिकॉर्ड का विशलेशन कर कैल्सियम की उच्छे खुराक और कैंसर के बीच संबंध बताया था व गुजर्गों में किड्ने स्टोन की समस्या आम तोर पर देखी जाती है इसलिए उन्हें कैल्सियम की गोली लेने से बचना चाहिए आप कैल्सियम सप्लिमेंट के जगह हरी सबजे या दूर ले सकते हैं ताकि आपको गोलीयों की जरूरत ना पड़े हेल्थ इंडिया से र जानकारी के लिए हेल्थ इंडिया यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें हेल्थ इंडिया की वीडियो की सबसे पहले नॉटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन प्रेस करें